Hello YouTube, this is Adarsh and you are watching Business Skill with Aadarsh Singh. So entrepreneurs, Shark Tank India में आपने देखा होगा skippie ice pops के स्टार्टअप को। तो आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं, टेस्ट करने वाले हैं skippie आइस पॉप को। अगर आपने एपिसोड सिक्स देखा होगा, because ये स्टार्टअप एपिसोड सिक्स में आई थी और शार्क से इस स्टार्टअप को एक करोड़ मिला था और वो भी ऑल शार्क से, यानी कि पांचों शार्क ने इन्वेस्टमेंट किया था पंद्रह परसेंट की इक्विटी पे एक करोड़ रुपए इस skippie आइस पॉप के स्टार्टअप पे। हैदराबाद बेस्ड स्टार्टअप है। अगर हम बात करें इसके फाउंडर के बारे में तो हस्बैंड एंड वाइफ ड्योस इसके फाउंडर हैं। जो हस्बैंड है यानी कि फाउंडर, उनका नेम है रवि काबरा एंड जो वाइफ है उनका नाम है अनुजा काबरा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं कैसा है ये skippie आइस पॉप। ये रहा skippie ice pops, देख सकते हैं आप। और आज हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग और टेस्ट करके देखेंगे या वाकई में इसे जो ऑल फाइव शार्क ने जो इन्वेस्टमेंट स्टार्टअप पे किया है ये उसके लायक है या फिर नहीं है। skippie आइस पॉप का जब मैंने वीडियो बनाया था shark tank इंडिया के टाइम तो वायरल भी हुआ था इस मॉडल पे, तो that's why मैंने सोचा कि एक बार इसे टेस्ट करके भी देखते हैं कि लोग पसंद करते हैं या फिर नहीं। ठीक है, तो इसको करते हैं ओपन। ये रहा सीजर। skippie आइस पॉप, ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल कलर से बना हुआ है। ये देखिए गाइस, और आप इसके बैक साइड में देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे shark tank का लोगो भी बना हुआ है। ठीक है, ये shark tank का लोगो भी बना हुआ है। अब ये लोगो क्यों बना हुआ है? बिकॉज जो skippie आइस पॉप के फाउंडर्स हैं इसे प्रमोट कर रहे हैं कि हम shark tank इंडिया में गए थे और हमें इन्वेस्टमेंट मिला है। दैट्स वाई यहाँ पे shark tank का लोगो है। अगर मैं बात करूँ skippie आइस पॉप के लोगो के बारे में, तो लोगो है कैंगारू का है, और ये क्यों है? बिकॉज ये लोग ऑस्ट्रेलिया भी गए हुए थे और वहाँ पे रह चुके हैं और वहीं पे ख्याल आया था इस स्टार्टअप के बारे में। बिकॉज बचपन की यादें जो हैं ये जो स्टार्टअप है ताज़ा करती हैं, बिकॉज बच्चे इसको चूसते थे। ठीक है, तो करते हैं इसे अनबॉक्स।
ये देखिए गाइस, ये मैंने मंगाया है बारह अलग अलग फ्लेवर्स में, ट्वेल्व फ्लेवर्स में, और ये लिक्विड फॉर्म में आता है और इसे आपको फ्रीज़र में जमाना पड़ता है और जब जम जाएगी तो फिर इसे आप टेस्ट करेंगे, कर सकते हैं। और हंड्रेड परसेंट नेचुरल कलर से बना हुआ है ये। तो ये जो स्टार्टअप है, कहते हैं कि बचपन याद दिलाती है। तो अब मैं इसे फ्रीज़र में डाल के और टेस्ट करके दिखाऊंगा आपको और बताऊंगा कि कैसा इसका टेस्ट है। तो चलते हैं इसे रेफ्रिजरेटर में थोड़ा सा इसको चिल करते हैं इन सारे फ्लेवर्स को। पूरा तो नहीं कर पाऊँगा because ये काफ़ी ज़्यादा मीठा है, तो पूरा तो नहीं करूँगा, लेकिन एक दो पीस या फिर एक पीस मैं करके आपको बताऊंगा कि इसका टेस्ट कैसा है। ओके, तो मिलते हैं आपसे फिर इसे फ्रोज़न करके। फाइनली skippie आइस पॉप अब रेडी हो चुका है टेस्ट करने के लिए, ये आप देख सकते हैं। लेकिन एक बात आपको बताना चाहूँगा मैं, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये वीडियो जो है मैं जिस टाइम बना रहा था उसी टाइम मैंने इसे फ्रीज़र में रख दिया होगा और ये फ्रीज़ हो गया। तो नहीं गाइज़, इतनी जल्दी ये फ्रीज़ नहीं हुआ है। इसको पूरा मैंने एक रात छोड़ा था फ्रीज़र में, देन ये फ्रीज़ हुआ है। काफ़ी टाइम लगा है इसे फ्रीज़ होने में। तो अब इसे टेस्ट करते हैं कैसा इसका फ्लेवर है और सही है या फिर नहीं है। ठीक है, तो इसको कट करते हैं ऐसे। ठीक है, एक इसे और एक इस वाले को, दोनों एक साथ देखते हैं ट्राई करके कैसा है। ये हम्म लेट्स ट्राई. गाइस, ये जो फ्लेवर है ये ऑरेंज है, बिल्कुल जैसे आपको जब आप इसे टेस्ट करेंगे तो ऐसा लगेगा आप आइसक्रीम खाते हैं ना, ऑरेंज वाली आइसक्रीम, उस टाइप का फ्लेवर है। लिक्विड फॉर्म में था ये, मीन्स आप इसे समझ सकते हैं कि ये कोल्ड ड्रिंक ही है एक तरह से, इसमें पूरा लिक्विड भरा रहता है। बस फ्रीज़ करिए, एंजॉय करिए। इसे जब आप खाएंगे तो आपको याद आ जाएगा आपका बचपन। बचपन में जब एक ठेला वाला आता था तो फिर उस ठेले वाले से हम ऐसा ही एक skippie आइस पॉप टाइप ही, ब्रांडिंग तो उस टाइम होता ही नहीं था, वो नॉन ब्रांड का कोई सा आ, दे देते थे बर्फ़ और उसे हम ऐसे इंजॉय करते थे। ठीक है, तो उसी टाइप का काइंड ऑफ है। अब मैं ट्राई करता हूँ इस फ्लेवर को और मैं आंख बंद करके इसे टेस्ट कर रहा हूँ बिकॉज फील करता हूँ मैं कोई भी चीज़ खाता हूँ तो फील करता हूँ कि क्या है इसका टेस्ट। वैसे ठीक, पूरा जमा भी नहीं है ये।
ये है लेमन, थोड़ा सा आपको नींबू की तरह लगेगा, लेकिन उतना भी बिल्कुल खट्टा नहीं है नींबू की तरह, लेकिन फिर भी ऐसा लगेगा आपको किसी खट्टी चीज़ को आप ट्राई कर रहे हैं लेमन वाला। लेकिन ये जो है ऑरेंज बिल्कुल आइसक्रीम की तरह है। दोनों साथ में करते हैं। अगर मैं बताऊं फ्लेवर के बारे में तो ये वाला उतना ख़ास नहीं है, लेकिन ऑरेंज वाला काफ़ी टेस्टी है। सो गाइस, अगर आप चाहते हैं skippie आइस पॉप को परचेस करना तो इसे आप अमेज़न से परचेस कर सकते हैं और फ्लिपकार्ट से, ये दोनों जगह अवेलेबल हैं। तो ये मुझे मिला है छः फ्लेवर और ट्वेल्व पॉप्स हैं इसके अंदर, देख सकते हैं आप, six flavours and twelve pops. और ये आपको प्राइस पड़ेगा दो सौ चालीस रुपये अमेज़न पे और फ्लिपकार्ट पे, तो वहाँ से आप मंगा लेंगे। लेकिन बस एक प्रॉब्लम मेरे को इसके अंदर लगी है, जो इनका business model जिस तरीके से लोग चला रहे हैं, थोड़ा सा इनको और भी उसको डेवलप करने की ज़रूरत है। क्या? तो शिपिंग की प्रॉब्लम। ये जो skippie आइस पॉप है पूरा का पूरा मुझे दस दिन लग गया मेरे पास डिलीवर होने में इसे। मैंने सोचा था कि अगर अमेज़न पे ये लोग सेल कर रहे हैं तो अमेज़न के ऊपर सेल करने टाइम में सेल्फ शिप इन्हें नहीं करना चाहिए था। अमेज़न का जो खुद का शिपिंग कंपनी है उसके थ्रू अगर प्राइम के थ्रू करवाते हैं तो वो पब्लिक तक जल्दी पहुंचता, तो ब्रांडिंग काफ़ी अच्छी होती। लेकिन इतनी बड़ी ब्रांड यहाँ तक कि shark tank में भी आ, आ चुकी है और पीछे shark tank का इन्होंने लोगो दे रखा है, तो इनको और तेज़ी से काम करना चाहिए था, ठीक है। लेकिन ये खुद से सेल्फ शिप करते हैं, that's why time काफ़ी लगता है इसे आने में। तो इससे थोड़ा सा मैं परेशान हूँ और थोड़ा सा मुझे, मैं सोच रहा हूँ कि नहीं ये सही नहीं है, ठीक है। लेकिन आप परचेस कर सकते हैं इसे अमेज़न और फ्लिपकार्ट से। तो अगर ओवरऑल बात करूँ तो अच्छा टेस्ट है, मैंने पूरा ट्राई नहीं किया है, लेकिन इन दोनों की बात करूँ मैं तो मुझे ऑरेंज काफ़ी अच्छा लगा है। इसमें एक फ्लेवर आता है चॉकलेट का, तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छा है काफ़ी ये, और जो इसे फंडिंग मिली है I think worth it है, ठीक है ये, because ये जो ये जो कंपनी है इस टाइप की बहुत सारे ऐसी ब्रांड है जो कि फॉरेन में चलती है। तो इनके फाउंडर एंड को फाउंडर का ये कहना है, हस्बैंड एंड वाइफ जो उसका, कि हम इसे अफ्रीका में और भी अदर कंट्रीज़ में भी इसे लेके जाएंगे, ठीक है, कुछ दिन बाद। लेकिन फ़िलहाल इन्हें ज़रूरत है इंडिया में ज़्यादा ब्रांडिंग करने की, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा टेस्ट है, इन्हें फंडिंग मिला है तो सही ही मिला है, because ये है उस लायक, और एक करोड़ रुपए में इन्हें मिला है तो इन्हें और एक्सपेंड करना चाहिए अपने इस ब्रांड को। तो मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मैं और भी जो shark tank india के जो start-ups के प्रोडक्ट हैं उसे रिव्यू करूं, आप, आपके पास लेके आऊं उसका रिव्यू या फिर नहीं। तो बता सकते हैं आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, और कैसा लगा मेरा रिव्यू आप वो भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार टेस्ट कर लूँ। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। This is Aadarsh and you are watching business skill with aadarsh singh, signing off.